आप सब का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल दी कॉंसेप्ट अपाथ फॉर सेक्सेस में इस बीडियो लेक्चर में हम डिसकस करेंगे हिमाचल परदेश की जियोग्राफी के पार्ट बन के बारे में टॉप एमसी क्यूस शुरू करते हैं इंपोर्टेंट एंड इंटरस्टिंग बीडियो लेक्चर पहला प्रशन है आपके पास हिमाचल परदेश पूरी तरह से किस हिमाल्यन हिस्से पे लाई करता है अगला प्रशन है आपके पास प्राचीन काल में किस माउंटेन रेंज को मानक परबत के नाम से जाना जाता था शिवालिक माउंटेन रेंज को प्राचीन काल में मानक परबत के नाम से जाना जाता था A. इस्ता correct answer अगला प्रशन है आपके पास प्राचीन काल में किस mountain range को मौलक परबत के नाम से जाना जाता था A. उप्षन शिवालिक mountain range B. अप्षन धोलाधार mountain range C. उप्षन पीरपनजाल mountain range D. उप्षन झांसकर mountain range तो मौलक पर्वत के नाम से जाना जाता था धौला धार मौंटेन रेंज को B. इस्ता करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास कौन सी पर्वत श्रिंकला है जो हिमाचल को तिबबत से अलग करती है A. आप्शन चिवालिक मौंटेन रेंज B. आप्शन धौला धार मौंटेन रेंज C. आप्शन पीर पंजाल मौंटेन रेंज D. आप्शन जांसकर मौंटेन रेंज इसका सही अंसर है जांसकर मौंटेन रेंज D. इस्ता करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास मंडी जिले की सबसी उची चोटी नागरू जो है हिमाचल पदेश की किस परबश रिंखला पर स्थित है A. आप्शन शिवालिक मौंटेन रेंज B. आप्शन दोलाधार मौंटेन रेंज C. आप्शन पीर पंजाल मौंटेन रेंज D. आप्शन जांसकर मौंटेन रेंज इसका सही अंसर है दोलाधार मौंटेन रेंज B. इस्ता करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास रो तांक पास हिमाचल पदेश की किस परबश रिंखला पर स्थित है A. आप्शन शिवालिक मौंटेन रेंज B. आप्शन धोलाधार मौंटेन रेंज C. आप्शन पीर पंजाल मौंटेन रेंज D. आप्शन जांसकर मौंटेन रेंज सही अंसर है पीर पंजाल मौंटेन रेंज पे स्थित है आपका रो तांक पास C. इस्ता करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास सही अंसर है इसका मंडी जिला में करसोग में स्थित है आपकी इमला बिमला बैली C is the correct answer अगला क्वश्चन है आपके पास मंकी बैली यानि बंदर घाटी हिमाचल पदेश के किस जिला में स्थित है A option कांगडा, B option कुलू, C option चमबा, D option इन में से कोई भी नहीं सही अंसर है चमबा डिस्टिक, C is the correct answer अगला प्रश्चन है आपके पास हिमाचल पदेश की सबसे ज़्यादा उपजाओ भाटी कौन सी है A option कुलू बैली, B option कांगडा बैली, C option राभी बैली, D option बल बैली तो इसका सही अंसर है बल बैली जो की मंडी जिला में स्थित है D is the correct answer अगला प्रश्चन है आपके पास चोहार बैली हिमाचल पदेश के किस जिले में स्थित है A option चमबा, B option कांगडा डिस्टिक, C option मंडी डिस्टिक, D option कुलू डिस्टिक सही अंसर है इसका मंडी डिस्टिक में स्थित है आपकी चोहार घाटी C is the correct answer अगला प्रश्चन है आपके पास चोहार बैली हिमाचल पदेश के किस जिले में स्थित है A option चमबा डिस्टिक, B option कांगडा डिस्टिक, C option मंडी डिस्टिक, D option कुलू डिस्टिक सही अंसर है मंडी डिस्टिक, C is the correct answer अगला प्रश्चन है आपके पास इमाचल पदेश की चौन्टो बैली किस जिले में स्थित है A option कुलू, B option सिर्मौर, C option बिलास्पूर, D option मंडी तो चौन्टो बैली मिलेगे आपको बिलास्पूर डिस्टिक में C is the correct answer अगला प्रश्चन है आपके पास मनी करण गर्म पानी का जो चश्मा है हिमाचल पदेश के किस जिले में स्थित है A option कुलू, B option शिम्ला, C option मंडी, D option किनौर सही अंसर है इसका कुलू डिस्टिक A is the correct answer और ये मिलेगा आपको पार्वती नदी के किनारे अगला प्रश्चन है आपके पास तत्ता पानी गर्म पानी का चश्मा जो है हिमाचल पदेश के किस जिले में स्थित है A option कुलू, B option शिम्ला, C option किनौर, D option मंडी सही अंसर है मंडी डिस्टिक में कर्सोग के पास स्थित है आपका तत्ता पानी गर्म पानी का चश्मा C is the correct answer अगला प्रशन है आपके पास हिमाचल पदेश टूरिजम डवलप्मेंट कॉर्परेशन ने तर्किश टाइप के बात बनाए है हिमाचल पदेश के किस गर्म पानी चश्मे में A option बसिस्ट में B option शिम्ला, C option मनी कर्ण में D option कसोल में तो इसका सही answer है तर्किश टाइप बात जो मिलेंगे आपको ये मिलेंगे आपको बसिस्ट होट वाटर स्प्रिंग जो कि स्थित है आपका मनाली डिस्टिक कुल्लू में A is the correct answer अगला प्रशन है आपके पास रहला वाटरफॉल हिमाचल पदेश के किस जिले में स्थित है A option कुल्लू B option मंडी C option चंबा D option कांगडा इसका सही answer है कुल्लू डिस्टिक के मनाली में स्थित है आपका रहला वाटरफॉल ये हिमाचल पदेश का सबसे उंचा जर्ना है A is the correct answer अगला प्रशन है आपके पास चेटबिक वाटरफॉल जो है हिमाचल पदेश के किस थान पे स्थित है A option डलहौजी B option समर हिल C option मनाली D option हमिरपूर चेटबिक वाटरफॉल मिलेगा आपको समर हिल डिस्टिक शिमला में B इस ता correct answer अगला प्रशन है आपके पास इन मेंसे कौन सी जील हिमाचल पदेश की सबसे वड़ी प्राकर्तिक जील है A option गोबिन सागर लेग B option रिवालसर लेग C option चंदरनाहन लेग D option रेणुका लेग सही अंसर है रेणुका लेग D इस ता correct answer अगला प्रशन है आपके पास इन मेंसे कौन सी लेग है जो हिमाचल पदेश की सबसे वड़ी मानम निर्मिज जील है A option गोबिन सागर लेग B option रिवालसर लेग C option चंदरताल लेग D option रेणुका लेग इसका सही अंसर है गोबिन सागर लेग जो कि आपके बिलासपुर जीला मस्तित है ये हिमाचल पदेश की सबसे बड़ी मानम निर्मिज जील है A इस्ता correct answer अगला प्रशन है आपके पास चमेरा जील जो है हिमाचल पदेश के किस नदी के उपर बनाई गी है A option सतलुज B option ब्यास C option रावी D option चिनाब तो इसका सही अंसर है रावी नदी के उपर और ये आपको मिलेगी चमबा डिस्टिक में C इस्ता correct answer अगला प्रशन है आपके पास इन में से कौन सी जील हिमाचल पदेश की सबसे छोटी artificial जील है A option पॉंग लेक B option पंडो लेक C option चमेरा लेक D option गुमिन सागर लेक तो इसका सही अंसर है पंडो लेक जोकी मंडी जिला में स्थित है ये हिमाचल की सबसे छोटी artificial लेक है B इस्ता correct answer अगला प्रशन है आपके पास मान तलाई जील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है A option मंडी B option कुलू C option किन और D option लहौल स्पीती सही अंसर है कुलू डिस्टिक B इस्ता correct answer अगला प्रशन है आपके पास इन में से कौन सी हिमाचल प्रदेश की लेक जो है वो रामसार बेटलेंड साइड है A option रेणुका लेक B option चंदरताल लेक C option पॉंग लेक D option अल अप्षिन तो इसका सही अंसर है अल अप्षिन D इस्ता correct answer अगला प्रशन है आपके पास इन में से कौन सी जील है हिमाचल प्रदेश की जो की famous है आई स्केटिंग प्लेग्राउंड के लिए सर्दियों में A option सोरंग लेक B option नाको लेक C option चंदरताल लेक D option धनकर लेक तो आई स्केटिंग प्लेग्राउंड के तोर पे famous है आपकी नाको लेक जो की आपको मिलेगी किनौर डिस्टिक में B इस्ता correct answer Last question है आपके पास हिमाचल की कौन सी जील जो है जिसे floating island के नाम से भी जाना जाता है A option रिवालसर लेक B option लामा डल लेक C option प्राशर लेक D option चंदरताल लेक floating island के नाम से जाना जाता है रिवालसर लेक को A इस्ता correct answer और ये आपको मिलेगी कहां पे Monday district में तो इस तरह से इस वीडियो लेक्चर में हमने geography के बारे में जाना हिमाचल प्रदेश की ये part 1 है next में हम part 2 देखेंगे वीडियो लेक्चर अच्छा लगा है वीडियो लेक्चर को like करें अपने valuable comment करें जादा से जादा share करें और आपके अपने यूट्यूब चैनल the concept a path for success को share करें and subscribe करें thank you जै हिंग, जै भारत, जै हिमाचल